नमस्कार, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Doubtnut पर। मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बच्चे अपने घरों में एकदम सुरक्षित हैं, एकदम स्वस्थ हैं और एकदम तंदुरुस्त भी हैं। और क्या कर रहे हैं, और आप सभी बच्चे हमारी आज की इस इंटरेस्टिंग, इंपॉर्टेंट, ज्ञानवर्धक और बहुत ही ज्यादा क्या है बच्चों, इंपॉर्टेंट क्लास का इंतजार कर रहे हैं। हम किन के साथ बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं कक्षा 10 के प्यारे बच्चों के साथ। हमारा सब्जेक्ट है सामाजिक अध्ययन और इस सामाजिक अध्ययन विषय में आप और मैं आज कंटिन्यू करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर। चैप्टर का नाम है, अध्याय का नाम है, पाठ का नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। और इस चैप्टर के संदर्भ में आप और मैं आज लेक्चर नंबर थ्री करने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने इसी पार्ट से संबंधित लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू किया था। आप सभी बच्चे जानते हैं कि लेक्चर वन और लेक्चर टू के अंतर्गत हमने बहुत सी इंपॉर्टेंट बातों को जाना। आपने और मैंने सबसे पहले इस शब्द राष्ट्रवाद को समझा था और आप सभी बच्चों ने जब राष्ट्रवाद के अर्थ को जाना तो इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब तो ये है कि जब आपको अपने देश से क्या होने लगे, अपनत्व की भावना आने लगे। अपनत्व का मतलब क्या है? अपनेपन की भावना आने लगे। आप अपने देश से बहुत ज्यादा प्रेम करने लगे, आप अपने देश को बहुत ज्यादा सम्मान देने लगे। देश के शासक, देश के राजा के प्रति ज्यादा वफादार ना होकर देश के प्रति जब ज्यादा वफादार हुआ जाए, इसी को क्या कहा जाता है? राष्ट्रवाद कहा जाता है। इस राष्ट्रवाद एक प्रकार की सोच है, राष्ट्रवाद एक प्रकार की विचारधारा है जो ये बताती है कि मनुष्यों को, मानवों को क्या करना चाहिए, राष्ट्र के प्रति ज्यादा समर्पित होना चाहिए, क्योंकि शासक, राजा, सरकारें आती जाती रहती हैं, राष्ट्र हमेशा से है और हमेशा विद्यमान रहेगा। और जिस भी देश के अंदर और जिस भी देश के अंदर वहां के जो नागरिक होते हैं, जब उनके अंदर राष्ट्रवाद की ये भावना आ जाती है तो वो लोग अपने देश के लिए क्या करते हैं बच्चों, मर मिटने के लिए तैयार होते हैं, अत्यधिक देशभक्त बन जाते हैं। और देशभक्ति किसी देश को क्या कर देती है बच्चों, महान बनाने में बहुत बड़ा योगदान देती है। इसी के साथ हमने सबसे पहले ये जाना अपनी क्लास के अंतर्गत, पिछली क्लास के अंतर्गत, कि राष्ट्रवाद की ये विचारधारा, राष्ट्रवाद की ये सोच किस कालखंड में और किस देश विशेष से आई। आपको पता चला कि सत्रह सौ नवासी का साल था। दुनिया के अंदर क्या था बच्चों, ये साल बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा। इस साल के अंदर यूरोप में एक देश है जिसका नाम है फ्रांस। वहां पर क्या होता है, ये राष्ट्रवाद की भावना की उत्पत्ति होती है। हुआ क्या था, आप सभी बच्चे जानते हैं कि फ्रांस के अंदर एक राजा था जिसका नाम था लुई सिक्सटीन। और ये जो लुई सिक्सटीन राजा था, ये एकदम ही बेकार राजा था, ये सही तरीके से शासन नहीं करता था, जनता इससे परेशान थी। शुरू में जनता इसके प्रति वफादार थी, इसकी बातों को मानती थी, लेकिन धीरे-धीरे लोगों को समझ में आने लगा जब बुद्धिजीवियों ने, यानी कि समझदार लोगों ने फ्रांस के अंदर रहने वाले जो साधारण लोग थे, मजदूर, किसान, महिलाएं थी, उनको जागृत किया और बताया कि आप सभी को क्या करना है? राजा के प्रति वफादार नहीं रहना है। आपका राजा आपका शोषण कर रहा है, आपसे बहुत ज़्यादा कर लेता है, आपके प्रति सम्मान पूर्वक नहीं, आपको सम्मान नहीं देता है, तो ऐसे राजा के प्रति सम्मान की क्या आवश्यकता। और आपको अपने देश के प्रति सम्मान की भावना रखनी है, देश के प्रति वफादार रहना है। ये विचारधारा समस्त फ्रांस के अंदर फैल जाती है, लोग इकट्ठे होते हैं, राजा को राजा के पद से हटाने की कोशिश करते हैं, राजतंत्र की समाप्ति होती है और आखिरकार में फ्रांस के अंदर सत्रह सौ नवासी के अंदर क्रांति यानी कि बहुत बड़ा विरोध होता है, बहुत बड़ा बदलाव होता है और जो राजा था लुई सिक्सटीन, उसे अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ जाता है, हटना पड़ जाता है। और फिर क्या होता है बच्चों, आपने क्या देखा कि फिर फ्रांस के अंदर एक प्रकार से गणतंत्र यानी कि लोकतंत्र की स्थापना होती है। अब देश संविधान से चलने लगता है। और फिर इसी के साथ आपने देखा कि जो संविधान बनाया गया था वो वास्तविकता में एक अच्छा संविधान नहीं था, एक अयोग्य संविधान था, एक ऐसा संविधान था जिसके अंदर अभी भी कुछ विशेष वर्गों को यानी कि अमीर लोगों को और कहीं ना कहीं राजा के पास को, राजा को शक्तियां दी गई थीं। जो साधारण जनता थी, जो साधारण नागरिक थे, उनके साथ बहुत बड़ा भेदभाव किया गया, उनके साथ अभी भी धोखा किया गया। जनता को क्रांति के बाद कोई अच्छा परिणाम नहीं मिला, गरीब लोग गरीब ही रहे, किसान लोगों की समस्याएं समस्याएं ही रहीं, उसका कोई भी हल प्रस्तुत नहीं हो पाया। इसी काल विशेष में क्या होता है बच्चों, ये जो संविधान होता है जो देश को चला रहा होता है, कुछ लोग जो देश को चला रहे होते हैं ये अयोग्य होते हैं, ये देश को सही तरीके से नहीं चला पाते। एक व्यक्ति का नाम आप सभी के सामने आता है, उस व्यक्ति का नाम था नेपोलियन। भाई एक सैनिक था ये, और इन्होंने क्या करा बच्चों, इन्होंने मौके का फायदा उठाया और अपने आप को क्या करा, फ्रांस के अंदर एक मजबूत शासक के तौर पर प्रस्तुत किया, लोगों को बताया कि राजतंत्र एक तरीके से अच्छा शासन व्यवस्था है, संविधान नहीं। और नेपोलियन फिर 1804 के अंदर आपको पता है क्या करता है बच्चों, फ्रांस की राजगद्दी पर बैठता है, फ्रांस का शासक बनता है और इनके जैसा शासक ना तो इतिहास में हुआ है ना होगा। इन्होंने बहुत बड़े तौर पर परिवर्तन किए। 1804 से 1815 तक क्या रहता है बच्चों, नेपोलियन शासक बन के रहते हैं और 1804 से 1815 के अंतर्गत नेपोलियन बहुत बड़े परिवर्तन लाते हैं फ्रांस के अंदर और फ्रांस के उन भूभागों में जहां पर फ्रांस ने कब्जा किया था। और आप सभी बच्चे जानते हैं कि इसको नेपोलियन संहिता या फिर नेपोलियन का कोड, सिविल कोड कहा जाता है। नेपोलियन ने जन्म के आधार पर दी जाने वाली जो स्पेशल अधिकार थे उनको समाप्त कर दिया। एक मानक पद्धति लेकर आए मापने की, ठीक है, एक इस एक मुद्रा चलाई जो पूरे फ्रांस के अंदर चलेगी, हर एक एक भाग की एक अलग मुद्रा नहीं होगी, हर किसी को साथ लेकर चलने की बात करी। किसानों को क्या दिया बच्चों, सामंती व्यवस्था को समाप्त किया। जमींदार जमीनों के मालिक हुआ करते थे, किसानों से जबरदस्ती खेती कराया करते थे, इस बात को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया नेपोलियन के द्वारा। और फ्रांस के अंदर क्या था बच्चों, मुख्य तौर पर किसानों का उत्थान हुआ। तो गरीब लोग, मजदूर लोग, उनके लिए बहुत बड़ा क्या करा बच्चों, योगदान दिया नेपोलियन के सिविल कोड ने या फिर नेपोलियन के कानूनों ने। 1815 के बाद एक लड़ाई होती है, उसके अंतर्गत नेपोलियन क्या होते हैं, हार जाते हैं, उन्हें पकड़ा जाता है और उन्हें जेल में डाल दिया जाता है। उसके बाद की क्या कहानी होती है, उसके बाद यूरोप के अंदर ये राष्ट्रवाद यानी कि अपने देश से प्रेम की भावना क्या सिर्फ फ्रांस के अंदर ही रहती है या फिर और देशों में भी फैलती है यूरोप के, हम उसी का आज की क्लास में अध्ययन करेंगे। क्लास शुरू करने से पहले आप सभी बच्चों से अनुरोध करेंगे, कि आप सभी बच्चे क्लास को पूरे ध्यान से सुनें। जो भी इंपॉर्टेंट बातें, जो भी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको क्लास के अंतर्गत दी जाए, उसको आत्मसात करते चलें। किसी भी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी डाउट अपने समक्ष नहीं रखें। हम बहुत ही सीधे सरल शब्दों में सारी की सारी जानकारी आप सभी के सामने रखते चलेंगे। तो मैं आशा और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बच्चे बिल्कुल तैयार हैं। किसी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी डाउट आप सभी के समक्ष बिल्कुल भी नहीं है। चलिए जी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे आज की क्लास में अभिजात वर्ग के बारे में कि फ्रांस के अंदर और यूरोप के अंदर जो अमीर लोग थे वो किस प्रकार से जीवन व्यतीत करते थे, उनका जीवन किस प्रकार था, उनका राष्ट्रवाद के प्रति क्या भूमिका थी, क्या उन लोगों ने क्रांति के अंतर्गत अपनी भागीदारी दी, अगर दी तो क्यों दी और अगर नहीं दी तो क्यों नहीं दी, उसका हम लोग अध्ययन करेंगे। उसी के साथ साथ हम लोग मध्यम वर्ग फ्रांस के अंदर और मुख्य तौर पर यूरोप के अंदर जो मिडिल क्लास लोग थे, ये कौन थे, क्या ये पढ़े लिखे लोग थे, क्या ये अनपढ़ लोग थे, ये किस प्रकार का व्यवसाय करते थे, ये राष्ट्रवाद के प्रति क्या सोचते थे, क्या देश से प्रेम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इनकी क्या सोच थी, किस तरीके से इनका जीवन व्यतीत होता था मध्यम वर्ग के लोगों का, हम आज की क्लास में इसका अध्ययन करेंगे। फिर आप और मैं डिस्कस करेंगे उदार राष्ट्रवाद की भावना का। उदार राष्ट्रवाद की मतलब भावना का अर्थ क्या है कि आप एक प्रकार की ऐसी भावना को लेकर आते हैं, एक प्रकार के इस राष्ट्रवाद को लेकर आते हैं कि आप अपने देश से तो प्रेम करते ही हैं, अपितु दूसरे देशों का भी सम्मान करते हैं। ठीक है, एक प्रकार की नकारात्मक राष्ट्रवाद ये होता है कि सिर्फ मैं अपने देश से प्रेम करता हूं, जी मैं अपने भारत देश से प्रेम करता हूं और दुनिया के बाकी सभी देशों से नफरत करता हूं। क्या आप इसे एक अच्छा राष्ट्रवाद कहेंगे? नहीं। देखिए, आप अपने देश से प्रेम कीजिए और दूसरे देशों का सम्मान भी कीजिए, अपने देश का भी सम्मान कीजिए और दूसरे देशों का भी सम्मान कीजिए। ये उदारवाद की भावना, अपने देश का सम्मान करना और अपने देश से प्रेम करना और उसी के साथ साथ दूसरे देशों का सम्मान करना और दूसरे देशों से प्रेम करना, इसके बारे में और गहराई से आज की क्लास में आप और मैं जानेंगे। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे मताधिकार के बारे में, वोटिंग के बारे में कि कैसे फ्रांस के अंदर, यूरोप के अंदर जो मताधिकार थे वो किन लोगों को प्राप्त थे, क्या वहाँ पर सभी लोगों को वोट देने का अधिकार था या फिर कुछ स्पेशल लोगों को ही अधिकार था वोट देने का, किन को अधिकार था, किन को अधिकार नहीं था, जिनको अधिकार दिए गए थे क्यों दिए गए थे और जिनको अधिकार नहीं दिए गए थे वोट देने के क्यों नहीं दिए गए थे, उसको समझेंगे। और उसी के साथ साथ फिर हम लोग आर्थिक क्षेत्र में उदारीकरण, यानी कि वो क्या-क्या नियम रहे, वो क्या-क्या चीज़ें रहीं जिसकी वजह से क्या हुआ बच्चों, आर्थिक तौर पर फ्रांस के अंदर बदलाव लाया गया और फ्रांस को एक मजबूत राष्ट्र की ओर प्रज्वलित या फिर आगे बढ़ाया गया। ये तो हमारी आज की क्लास के मुख्य बिंदु रहेंगे जो आप और मैं डिस्कस करेंगे। अब हम लोग बिना समय को व्यर्थ करे हुए अपनी क्लास को शुरू करेंगे। पूरा फोकस क्लास के अंतर्गत रखिएगा, जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, जो भी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको बताई जाएगी उसको आत्मसात करते रहिएगा। चलिए जी, हम लोग आप अपनी आज की क्लास का सबसे पहला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। लिखा है अभिजात वर्ग। अभिजात वर्ग को ही आप लोग एक और नाम से समझ लीजिए, इनको आप लोग कुलीन वर्ग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कुलीन वर्ग।
इनको आप लोग एक और नाम से संपन्न वर्ग, इनको आप लोग एक और नाम से जानते हैं जिनको कहा जाता है अमीर वर्ग। भाई ये एक ही लोग हैं, ठीक है, आप इनको अमीर कह लीजिए, संपन्न वर्ग कह लीजिए, कुलीन वर्ग कह लीजिए या फिर अभिजात वर्ग कह लीजिए, जो पेपर में कुछ भी कहा जा सकता है। अभिजात, कुलीन, संपन्न और अमीर एक ही लोग हैं, यानी कि अमीर लोग किस प्रकार से फ्रांस के अंदर रह रहे थे, कैसे उनका जीवन था, उनका राष्ट्रवाद के प्रति क्या, उनकी राष्ट्रवाद के प्रति क्या सोच थी और उनका क्या योगदान रहा, इसको हम लोग देख रहे हैं। देखिए, यूरोपीय महाद्वीप में, जो यूरोप का हमारा महाद्वीप है, वहां पर क्या है बच्चों, जमीन से संपन्न कुलीन वर्ग हमेशा से ही सामाजिक और राजनीतिक तौर पर प्रभावशाली रहा है। ये यूरोप के अंदर ही नहीं है, आप दुनिया के किसी भी देश के अंदर देखें, हमारे भारत देश के अंदर भी जो अमीर लोग होते हैं सामाजिक तौर पर उनका बहुत ज़्यादा सम्मान किया जाता है। आप अपने आसपास ही देखेंगे, जो आपके गली मोहल्लों में ज़्यादा अमीर होंगे, जिनके पास ज़्यादा संपत्ति होगी, उनकी मोहल्ले में एक अलग ही धाक होती है, सब उनका सम्मान करते हैं, उनकी बातों को क्या दिया जाता है, महत्वपूर्णता दी जाती है। वहीं वो व्यक्ति जिसके पास ज़्यादा संपत्ति नहीं है, जिसके पास ज़्यादा संसाधन नहीं है, उनकी बातों को कम मात्रा में क्या किया जाता है, कम महत्वपूर्णता दी जाती है। तो भारत के अंदर, दुनिया के हर देश के अंदर आप यही पाएंगे कि जो संपन्न लोग होते हैं वो क्या रहते हैं बच्चों, वो सामाजिक तौर पर मजबूत होते हैं, उनका बहुत सम्मान किया जाता है समाज के हर लोगों के द्वारा, और वो राजनीति में यानी कि देश के क्या है बच्चों, काम, देश का शासन चलाने में बहुत बड़ी योगदान देते हैं। तो यूरोप के अंदर भी यही स्थिति थी, ठीक है। तो जितने भी अमीर लोग हुआ करते थे, जितने भी संपन्न लोग, कुलीन लोग, ठीक है, और हमारे अभिजात वर्ग के लोग थे, ये सभी लोग सामाजिक तौर पर मजबूत थे और इनका सम्मान होता था समाज में, और इसी के साथ साथ ये राजनीतिक तौर पर भी बहुत ज़्यादा क्या थे बच्चों, एक्टिव थे। तो राजनीति में, देश का शासन करने में इन लोगों का महत्वपूर्ण भाग था। अच्छा, अगर कुलीन वर्ग के लोग यानी कि अमीर वर्ग के लोगों की जीवन शैली की बात की जाए कि इनका जीवन कैसे हुआ करता था, तो इनका जीवन एक क्या था बच्चों, इस बात से इनको कोई लेना देना नहीं होता था कि वो किस क्षेत्र में रहते हैं। देखिए, कुलीन वर्ग के लोग अपने आप में, अपनी ज़िंदगी में एकदम मस्त रहा करते थे। उनके आसपास क्या चीज़ें चल रही हैं, किसानों की क्या समस्याएं हैं, मजदूरों की क्या समस्याएं हैं, उसी के साथ महिलाओं की क्या समस्याएं हैं, गुलामों की क्या समस्याएं हैं, उनसे उनका कोई ज़्यादा लेना देना नहीं था। ये अमीर लोग थे, अपनी ही ज़िंदगी में मस्त रहा करते थे, अच्छे कपड़े पहनते थे, अच्छे तरीके से खाने खाने अच्छे खाने खाते थे, अच्छे घरों में रहते थे, और आसपास में क्या करते थे बच्चों, आसपास की बातों से इनको ज़्यादा लेना देना नहीं था, ठीक है। क्या था बच्चों, शायद इसी जीवन शैली के कारण ये एक सूत्र में बंधे रहते थे। क्यों, क्या था बच्चों कि ये सिर्फ अपने ही आप में जुड़े रहते थे, अपने ही जीवन में मस्त रहते थे, अपने ही जीवन में व्यस्त रहते थे, और इसी वजह से क्या रहता था बच्चों, इनको आसपास के जीवन से, आसपास की समस्याओं से कोई फर्क ज़्यादा नहीं पड़ता था। बात की जाए कि उनकी जागीरें क्या थी बच्चों, ग्रामीण इलाकों में होती थी और उनके आलीशान बंगले शहरी इलाकों में होते थे। जागीरों का मतलब क्या है कि माता पिता की ज़मीनें क्या है, इनकी पुरखों की जो ज़मीनें होती थी वो मुख्य तौर पर कहाँ, गांवों के अंदर होती थी।
और ये खुद कहाँ रहा करते थे? ये आलीशान बंगलों में, शहरों के अंदर बड़े बड़े बंगले बना रखे थे इन लोगों ने, वहाँ पर रहा करते थे और गाँवों के अंदर इनकी बड़ी बड़ी ज़मीनें थीं, वहाँ पर किसान इनके लिए खेती करा करते थे। तो इनके पुरखों के द्वारा जो ज़मीनें थी वो गाँवों के अंदर थी और ये स्वयं क्या कर लिया था इन लोगों ने, ये शहरों की ओर आ गए थे। इन्होंने बड़े बड़े आलीशान बंगले बड़े बड़े आलीशान घर बनाए थे। इन आलीशान घरों में ये रहते थे, बाहर की समस्याओं से खुद को दूर रखते हुए। ठीक है तो इनके बड़े बड़े आलीशान घर हुआ करते थे जिसमें ये लोग रहा करते थे। और ये क्या था बच्चों, ये आपस में संबंध बनाए रखने के लिए उनके परिवारों के बीच ही शादियाँ करते थे। आपको पता है, ये हमारे एक समाज की क्या है बच्चों, कटु सच्चाई है कि एक वर्ग विशेष दूसरे वर्ग विशेष के साथ क्या है बच्चों, संबंध बनाने में हिचकिचाता है। ऐसे ही यूरोप के अंदर था, जो अमीर लोग थे, जो अभिजात वर्ग थे, ये एक दूसरे के अंतर्गत ही शादियाँ करा करते थे। एक अमीर परिवार दूसरे अमीर परिवार के घर में अपनी बेटी को भेजता था और ऐसे ही क्या होता था बच्चों, शादियाँ हुआ करती थी। तो शादियाँ होती थी, ये अभिजात वर्ग, अमीर वर्ग, संपन्न वर्गों के बीच में हुआ करती थी और इस तरीके से अभिजात वर्ग ही क्या करते थे बच्चों, आगे बढ़ते रहते थे। तो अभिजात वर्ग के लोग एक दूसरे से शादी करते थे और उसी के हिसाब से अपना जीवन चलाते थे। इनकी अपनी भाषा भी थी। क्या थी बच्चों? ये लोग अधिकतर फ्रेंच भाषा बोलते थे ताकि ये अपनी खास पहचान दिखा सकें। फ्रांस के अंदर क्या था बच्चों, अगर आप देखेंगे तो मात्र फ्रेंच भाषा नहीं थी, वहाँ की ग्रामीण भाषाएँ भाषाएँ भी थी, कुछ ऐसी भाषाएँ भी थी जो पड़ोसी देशों जैसे जर्मन से आए, जर्मन जर्मन भी बोली जाती थी। लेकिन जो अमीर समाज के लोग थे, ये जो अभिजात वर्ग के लोग थे, भाई इनके जो बोलने की भाषा थी ये फ्रेंच थी और ये इस पर सम्मान करते थे और आपस में ये लोग क्या करते थे, बातचीत करने के लिए फ्रेंच भाषा का ही प्रयोग करते थे ताकि इनकी एक अलग पहचान बनी रहे कि जी बाकी सब लोग तो ग्रामीण भाषाओं का प्रयोग कर रहे हैं, कुछ जर्मन भाषा बोल रहे हैं, लेकिन ये लोग अपने आप को क्या दिखाते थे कि हम लोग फ्रेंच भाषा बोलते हैं और इससे अपनी पहचान को ये क्या करते थे, अलग दिखाते थे। कुछ और महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं। ये क्या करते थे, सत्ता से संपन्न ये वर्ग संख्या में छोटा था। आपको पता होगा, ये बिल्कुल सच्चाई है, अगर आप इसको वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भी समझना चाहें, किन लोगों की संख्या आपके मोहल्ले में, आपके आपके राज्य में, आपके शहर में, आपके क्या है बच्चों आसपास के क्षेत्र में ज़्यादा है, अमीर लोग ज़्यादा होते हैं या फिर गरीब लोग। आपको पता है कि अधिकतर क्या होता है, अमीर लोगों की संख्या कम होती है लेकिन इनके पास शक्तियाँ ज़्यादा होती हैं। और ऐसे ही यूरोप के अंतर्गत था। ठीक है, आप क्या देखते हैं कि यूरोप के अंदर भी जो ये सम, ये जो अभिजात वर्ग था, ये जो अमीर लोग थे, ये संख्या में कैसे थे बच्चों, बहुत कम थे। ठीक है, संख्या में बहुत कम थे, एक दूसरे से, एक दूसरे के परिवारों में शादियाँ करते थे, फ्रेंच भाषा बोलते थे, अपने जीवन में मस्त रहते थे, आसपास की दूसरी समस्याओं से इनका कोई लेना देना नहीं था, तो इनकी संख्या बहुत कम हुआ करती थी। और उसी के साथ आप क्या देखेंगे बच्चों, जनसंख्या का अधिकांश हिस्सा किसानों से बना हुआ था। अगर हम ये देखना चाहें कि अमीर जो लोग थे वो मुख्य तौर पर क्या करते थे बच्चों, सत्ता संपन्न थे, यानी कि इनके पास पावर हुआ करती थी, ये देश को चलाने में, देश को प्रभावित करने में अपना योगदान देते थे, इनकी संख्या कम थी। और ये मुख्य तौर पर क्या कराते थे, अपने जो इनके नौकर थे, इनके साथ काम करा करते थे, उससे किसानी कराया करते थे। तो किसानी हुआ करती थी, खेतीबाड़ी हुआ करती थी इनकी ज़मीनों पर, और इससे इनको पैसा मिला करता था अमीर लोगों को।
अगर बात करें पश्चिमी यूरोप में, ठीक है, ज़्यादातर ज़मीनों पर छोटे किसान खेती करते थे। तो क्या किया गया था, पश्चिमी यूरोप की बात की जाए तो वहाँ पर जो ज़्यादातर ज़मीनें हैं, वहाँ पर ज़मीनों के मालिक तो अमीर लोग थे, लेकिन क्या कराया जाता था, उन अमीर लोगों ने, अमीर लोग काम कराया करते थे किन से, गरीब किसानों से। तो गरीब किसान आते थे, खेती करते थे, अनाज उगाते थे, अनाज का कुछ कुछ भाग गरीब किसानों को दे दिया जाता था, छोटे किसानों को दे दिया जाता था, और सारा जो बड़ा का बड़ा उत्पादन था वो अमीर लोग, सामंत लोग रख लिया करते थे। बात की जाए पूर्वी और केंद्रीय यूरोप में तो क्या था बच्चों, यहाँ पर बड़ी बड़ी जागीरें, जागीरों का मतलब क्या है, बड़ी बड़ी जमीनें हुआ करती थीं और जहाँ पर दासों से काम कराया जाता था। तो मुख्य तौर पर पश्चिमी यूरोप के अंदर तो जो यूरोप के लोग थे, यूरोप के जो स्थानीय निवासी थे, यूरोप के गोरे लोग जो थे, वो काम करा करते थे। और अगर देखा जाए पूर्वी और केंद्रीय यूरोप के अंतर्गत, ठीक है बच्चों, जो हमारा पूर्व का यूरोप है, है ना, और उसके साथ ही जो हमारा सेंट्रल यूरोप है, वहां पर जो काम करा करते थे वो दास, यानी कि अफ्रीका के जो आए हुए गुलाम थे, उनसे काम कराया जाता था। तो मुख्य तौर पर आपने पाया कि जो काम कर रहे हैं या तो वो गोरे लोग ही थे, लेकिन गरीब लोग वो कर रहे थे यूरोप के, या फिर जो दास थे जो अलग-अलग देशों से अफ्रीका से लाए गए थे, वो यूरोप के अंतर्गत क्या कर रहे थे, अमीरों की इस भूमि पर, अमीरों के इस खेतों पर काम कर रहे थे। आगे के घटनाक्रम को देखिए। अब एक और प्रकार का वर्ग कहा जाता है, वर्तमान समय में भी ये वर्ग आप सभी के समक्ष मौजूद है, हमारे आसपास आज के समय में भी अमीर वर्ग है, और उसी के साथ साथ क्या है बच्चों, एक और वर्ग वर्तमान समय में भी विद्यमान है जिसे मध्यम वर्ग या फिर अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, मिडिल क्लास कहा जाता है। मिडिल क्लास का मतलब क्या है कि ये ना तो बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं और ना ही ये बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं, भाई ये मध्यम में होते हैं, ठीक है, ना तो गरीब हैं एकदम और ना ही बहुत ज़्यादा अमीर हैं, ये एकदम मिडिल क्लास होते हैं। तो मिडिल क्लास लोग कौन थे, ये कैसे आगे बढ़ते हैं, ये यूरोप के अंदर कैसे जीवन को जीते हैं और कैसे अपने जीवन को जीते हुए यूरोप के अंदर राष्ट्रवाद को प्रभावित करते हैं, किस तरीके की इनकी विचारधारा हुआ करती थी, कैसे ये काम किया करते थे, उसका हम लोग अभी अभी अध्ययन करेंगे। देखिए, पश्चिमी और केंद्रीय यूरोप के अंदर क्या है बच्चों, कुछ भागों में उद्योग धंधों में वृद्धि होने लगी थी। क्या है, लगभग 300 से 400 साल के बाद, सत्रहवीं, सत्रह सौ साल 1700 में और साल 1800 के अंतर्गत की बात हो रही है, जब औद्योगिकरण बनता है, जब बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां होने लगती हैं, तो क्या होता है बच्चों, बहुत तेजी के साथ लोगों को काम मिलना शुरू हो जाता है। औद्योगिकरण होता है, बड़े-बड़े उद्योग, बड़े-बड़े धंधे, बड़ी-बड़ी दुकानें खुलती हैं, तो क्या होता है, शहरों का विकास होता है, शहर बनने लगते हैं और इन शहरों में अब नए व्यावसायिक वर्ग खुलने लगते हैं, नए नए प्रकार के बिजनेस खुलते हैं, नए नए प्रकार के व्यापार खुलते हैं। तो जो लोग पहले गरीब हुआ करते थे उनको व्यापार करने का अवसर मिलता है, और जब इनको व्यापार करने का अवसर मिलता है तो इनका जीवन का स्तर अच्छा होता है। और ये लोग क्या होते हैं बच्चों, ये नीचे से ऊपर की तरफ, यानी कि नीचे गरीब तबके से, गरीब वर्ग से ये ऊपर की तरफ अर्थात मध्यम वर्ग की तरफ आते हैं।
ये जो नया वर्ग था ये बाजार के लिए उत्पादन करना चाहता था। ये जो क्या था बच्चों, ये जो बड़ा वर्ग था, ये जो नया वर्ग था, ये क्या चाहता था, ये समाज के लिए, क्योंकि उत्पादन बहुत तेजी के साथ हो रहा था, इन लोगों के पास पैसा आ रहा था। जब इनको दिखा कि फैक्ट्रियां खोली जा सकती हैं तो इन लोगों ने फैक्ट्रियों को खोलने की कोशिश करी और फैक्ट्रियों को खोलने के बाद इन्होंने वस्तुओं का उत्पादन किया, चीज़ें बनाई, कपड़े बनाए, खिलौने बनाए, वस्तुएं बनाई जिसकी डिमांड थी। और जब ये वस्तुएं बिकी तो इनके पास पैसा आया और इनका आर्थिक स्तर अच्छा हुआ। तो आपने क्या देखा कि यूरोप के अंदर औद्योगिकरण के आने के बाद ही, यानी कि कारखानों उद्योगों के लगने के बाद ही जो गरीब समाज था, गरीब समाज के कुछ लोग मध्यम वर्ग की तरफ आ जाते हैं। ये मध्यम वर्ग के लोग क्या करते हैं, ये उद्योगों में अपने आप को लगाते हैं, बहुत सारा क्या करते हैं बच्चों, संसाधनों का उपयोग करते हैं और अपने आप को संपन्न बना लेते हैं। ठीक, इसके साथ क्या है बच्चों, देखिए ये अधिक से अधिक उत्पादन करना चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होगा, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्रियाँ खुलेंगी तो इनको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आगे के घटनाक्रम को आप और हम देखते हैं। यहाँ पर क्या होता है बच्चों, इस परिघटना में समाज में नए समूहों और वर्गों का जन्म हुआ। जब एक प्रकार से एक वर्ग आने लगा, क्या हुआ बच्चों, अब एक व्यापारी वर्ग आने लगा। आपने क्या देखा, एक व्यापारी वर्ग आने लगा। उससे पहले यूरोप में क्या होता था, एक अमीर समाज था, ठीक है, जो अपने घरों में रहता है और क्या करता है बच्चों, इनकी ज़मीनों पर क्या करते हैं, जो गरीब लोग थे, ठीक है, जो गरीब किसान मजदूर लोग थे, दास लोग थे, वो काम किया करते थे। तो यही, ये दो ही समाज हुआ करते थे। लेकिन ये तीसरा समाज आ गया, ये एक तीसरा वर्ग आ गया समाज के अंदर, जिसे कहा गया मध्यम वर्ग। तो ये कहाँ से आए, ये गरीब वर्ग के ही लोग थे और इनके पास व्यापार करने के अवसर आए, इनको अवसर मिले, काम करने का अवसर मिला, मौका मिला। इन्होंने फैक्ट्रियों में काम किया, फैक्ट्री, फैक्ट्रियां लगाने में अपना योगदान दिया, व्यापार करना शुरू किया, वस्तुओं को बेचना शुरू किया और इसके कारण ही क्या हुआ, अब ये मध्यम वर्ग में आने लगे। एक तरीके से इनका जीवन स्तर अच्छा होने लगा, ठीक है। यूरोप के हर देश के अंदर आपको मध्यम वर्ग के लोग देखे जाने लगे। इस नए सामाजिक वर्ग में क्या था बच्चों, ये जो एक नया सामाजिक वर्ग आपको मध्यम वर्ग दिख रहा है, एक वर्ग में मजदूरों का था और दूसरे, दूसरा वर्ग मध्यम वर्ग का था। तो मुख्य तौर पर आपने क्या देखा, ऐसा नहीं था कि सिर्फ मिडिल क्लास लोग ही थे, ऐसा था कि बहुत से मजदूर भी क्या हुए थे बच्चों, बनने लगे थे। बहुत से किसानों को किसानी करने का अवसर नहीं मिल रहा था। इसी कारण क्या होता है, बहुत से किसानों ने मजदूर बनने की कोशिश करी और जब ये मजदूर बनते हैं तो एक प्रकार से अब यूरोप के अंदर एक तो अमीर वर्ग दिखता है, उसी के साथ साथ मजदूर वर्ग दिखता है और उसी के साथ साथ मध्यम वर्ग दिखना शुरू हो जाता है। अगर हम बात करें बच्चों, मध्यम वर्ग के मुख्य हिस्से में क्या थे, ये उद्योगपति थे, व्यापारी थे और व्यवसायी थे। इन्होंने क्या करा, इन्होंने बिजनेसेस को लगाया था, व्यापारी ये, ये व्यापार करते थे और व्यवसाय करते थे, चीज़ों को खरीदते और बेचते थे, ठीक है। अब ये जो मध्यम वर्ग था, क्या था बच्चों, ये जो मध्यम वर्ग था जो गरीब से अमीर हुए थे उद्योगों के जरिए, इन्होंने क्या करा था, कारखाने लगाए, कारखानों को लगाने के बाद वस्तुओं का उत्पादन किया और वस्तुओं के उत्पादन के बाद जब इनके पास पैसा आया तो इनका जीवन का स्तर अच्छा हुआ और जब इनके स्तर का जीवन अच्छा हुआ तो ये मध्यम वर्ग की श्रेणी में आए। इन्होंने ही यूरोप के अंदर, फ्रांस के अंदर राष्ट्रीय एकता की भावना की मांग करी थी, क्योंकि ये कैसे थे बच्चों, इन्होंने देखा था कि जब ये गरीब थे तो इनके साथ शोषण होता था और अमीर लोग वर्तमान समय में भी इनका शोषण कहीं ना कहीं कर रहे थे, इसीलिए इन्होंने देश के अंदर राष्ट्रीय एकता की बात करी।
गरीब लोगों को, मजदूर लोगों को अपने साथ जोड़ा और एक प्रकार से सत्ता परिवर्तन की कोशिश करी कि हमें देश के प्रति क्या करना है, सम्मान पूर्वक रहना है, देश के प्रति एक बन के रहना है। राजा आते रहेंगे, शासक आते रहेंगे, लेकिन देश हमेशा से है और हमेशा रहेगा। इसी के साथ क्या होता है बच्चों, राष्ट्रीय एकता की भावना को एक रूप देने में बहुत बड़ा योगदान हमारे इस मध्यम वर्ग के लोगों का रहा। अब एक और चीज आप सभी के समक्ष मौजूद है, इसे कहा जाता है उदार राष्ट्रवाद। अब ये उदार राष्ट्रवाद क्या है, चलिए इसको ध्यान से समझते हैं। उदार राष्ट्रवाद का मतलब क्या होता है कि एक प्रकार का सम्मान, कि आप अपने देश से भी सम्मान करें, अपने देश से प्रेम करें और अपितु इसी के साथ साथ आप दूसरे देशों का भी सम्मान करेंगे और उनके प्रति भी क्या करेंगे, आदर का भाव रखेंगे। देखते हैं होता क्या है। 19वीं सदी के शुरुआत में, 19वीं सदी के शुरुआत में क्या होने लगता है बच्चों, यूरोप में राष्ट्रवाद की भावना और उदारवाद की भावना में गहरा तालमेल होता है। तो 19वीं सदी की शुरुआत में ही क्या होने लगता है, यूरोप के अंदर हर देश के अंदर क्या होता है, हर नागरिक, सदी के सत्रह सौ नवासी की क्रांति हो गई थी, है ना, और 19वीं शताब्दी का मतलब क्या है कि साल 1800 की बात हो रही है। तो साल 1800 के बाद से ही अगर आप देखेंगे तो यूरोप के अधिकतर देशों में आप पाएंगे कि हर देश के नागरिक अपने देश से ज़्यादा प्रेम कर रहे हैं और अपने देश के प्रति क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रेम और स्नेह, स्नेह रखते हैं। देश के लिए मर मिटने की भावना हर यूरोप के देश के नागरिकों के अंतर्गत देखी जा रही थी, ठीक है। और इसके अंदर मध्यम वर्ग के लोगों ने क्या करा था बच्चों, उदारवाद के नए रूप में व्यक्ति की स्वतंत्रता और समानता की बात की। ये मध्यम वर्ग के लोग थे, ये पढ़े लिखे लोग थे, समझदार लोग थे, इन्होंने चीज़ों का अध्ययन किया था, इन्होंने बातों को समझा था। तो इन्होंने इसी वजह से क्या करा, ये कहा कि किसी भी देश के अंदर अगर परिवर्तन लाना है, अगर चीज़ों को बदलना है, चीज़ों को नए रूप में प्रस्तुत करना है, तो क्या करना चाहिए, सबसे मुख्य तौर पर उदारवाद, यानी कि चीज़ों में बदलाव लाना चाहिए, छूट दी जानी चाहिए। छूट का मतलब क्या है, एक प्रकार का नया स्वरूप हो। कैसा स्वरूप हो कि आप देश के अंदर क्या करें, अपने देश के नागरिकों को स्वतंत्रता दें, जिस प्रकार से वो अपना जीवन व्यतीत करना चाहें वो व्यतीत करें, और समानता दें। समानता से तात्पर्य क्या है कि आप देश के अंदर, देश के अंदर रहने वाला हर व्यक्ति समान है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, भाषा का हो, जाति का हो, लिंग का हो, ठीक है, किसी भी रंग रूप का हो, उनको समान माना जाए और उनको देश का नागरिक माना जाए। तो उदार राष्ट्रवाद की भावना क्या है कि पहले राष्ट्रवाद का मतलब यह था कि जो सिर्फ हमारे देश के नागरिक हैं, नागरिक किन्हें कहा जाता था, जिनके पास संपत्ति थी उन्हें ही नागरिक कहा जाता था। लेकिन ये मध्यम वर्ग के जो लोग आए, ये जो उदार राष्ट्रवाद, अर्थात उदारवाद राष्ट्रवाद का मतलब है कि एक नए राष्ट्रवाद की परिभाषा जिसके अंदर ये कहा जा रहा है कि सबको स्वतंत्रता दी जाए, चाहे कोई गरीब भी हो, चाहे कोई किसान भी हो, चाहे महिलाएं हो, चाहे दास हो, इन सबको भी आज़ादी की पूरी पूरी छूट दी जाए, ये अपने तरीके से जीवन व्यतीत कर सकें और इसी के साथ साथ इनको भी समानता दी जाए। जैसे देश के अंदर अमीर लोग रहते हैं, देश के अंदर मध्यम लोग रहते हैं, ऐसे ही इन लोगों को भी जो समाज के तीसरे तबके के लोग हैं, तीसरे वर्ग के लोग हैं, इनको भी साथ लेकर चला जाए। तो यही उदारवाद का यही उदारवाद, उदार राष्ट्रवाद की परिभाषा के रूप में कहा जाता है कि सबको समान मानकर चला जाए। और क्या था, राजनीतिक दृष्टि से देखा जाए कि देश के शासन के अंतर्गत अगर देखा जाए तो उदारवाद की भावना ने ही क्या करा था बच्चों, आम सहमति से शासन के सिद्धांत पर बल दिया था। इन्होंने ये कहा था जो उदार राष्ट्रवाद के समर्थक थे, जो देश से तो प्रेम करते थे और ये भी कहते थे कि देश के प्रति प्रेम होना चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ ऐसा नहीं हो कि हम देश के प्रति प्रेम करने में अपने ही देश के कुछ लोगों को दबा दें, ऐसा नहीं हो। देश के अंदर सभी को स्वतंत्रता दी जाए, सभी को समानता दी जाए, दूसरे देश के लोगों से भी प्रेम और स्नेह किया जाए। और इसीलिए क्या किया गया, इस प्रकार के शासन को बल दिया गया जो क्या करे, जो सबको समान मानते हुए स्वतंत्रता दे। और क्या देखते हैं, उदारवाद के कारण ही क्या है बच्चों, परिवर्तन की ये जो उदारवाद की सोच है, परिवर्तन की ये जो सोच है, इसके कारण ही तानाशाही और विशेष अधिकारों का अंत हुआ। आपको पता है ना कि उदारवाद के समर्थक क्या कहते हैं कि सब समान है, किसी को किसी भी प्रकार का विशेष अधिकार मत दीजिए जन्म के आधार पर कि अगर मैं गरीब, अगर मैं अमीर परिवार में पैदा हो गया तो मुझे कोई कर देने की, टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है, मैं अपना जीवन जैसे चाहे व्यतीत कर सकता हूँ। वहीं अगर मैं गरीब परिवार में पैदा हुआ तो मुझे टैक्स देना पड़ेगा। तो जन्म के आधार पर किसी को जो स्पेशल अधिकार, विशेष अधिकार दिए गए थे, जो तानाशाही हुआ करती थी, जो राजा, एक राजा क्या था बच्चों, बन जाता था और उसी के बाद उसका बेटा क्या करता था, शासन करता था, इसको भी बदलने की बात की गई कि देश के अंदर योग्य व्यक्ति शासन करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि अयोग्य लोग क्या करेंगे बच्चों, देश का शासन करेंगे, योग्य लोग ही देश को चलाएंगे, अयोग्य लोग देश के शासन में कोई भी भूमिका, कोई भी योगदान नहीं देंगे। तो यही सोच उदार राष्ट्रवाद के रूप में हमारे सामने रही। इन्होंने क्या करा कि देश का अगर शासन चलाना है और लोगों के अंतर्गत क्या है बच्चों, विशेष अधिकार जो है, जो लोगों को स्पेशल अधिकार दिए जाते हैं, इनको समाप्त करना होगा, तानाशाही राजतंत्र को समाप्त करना होगा। तो इसके लिए कानून होना चाहिए, नियम लिख दिए जाने चाहिए, ठीक है। जैसे क्या होता है, आप अपने स्कूल में जाते हैं, स्कूल को चलाने के नियम लिखे रहते हैं आपके स्कूल की डायरी में कि सुबह सात बजे पर आपकी प्रार्थना शुरू होगी, सुबह आठ बजे पहला पीरियड होगा, दस को दोपहर को सुबह के दस बजे आपका क्या होगा बच्चों, लंच होगा। तो आपके स्कूल को चलाने के सारे नियम लिखे हुए हैं। ऐसे ही क्या है, इन लोगों ने भी यही डिमांड करी कि देश को चलाने की जो जिम्मेदारी हो उसके भी सारे नियम लिख दिए जाएं, यानी कि संविधान होना चाहिए और उस संविधान के हिसाब से ही क्या होना चाहिए, देश का शासन होना चाहिए। जब देश में संविधान होगा तो देश सही तरीके से चल पाएगा, ठीक है। तो देश के अंदर संविधान हो और इस संविधान के अनुरूप ही क्या हो बच्चों, लोग चलें और अपनी बातों को रखें। क्या होगा अब देश के अंदर क्या हो, प्रतिनिधित्व हो, यानी कि देश के अंदर देश के जो लोग हैं ना, उनको ही अपने ही लोगों में से कुछ लोगों को चुनने का अवसर दिया जाए, यानी कि राजतंत्र नहीं हो। देखो किसी भी राष्ट्रवादी देश के अंदर, यानी कि जो अगर आप अपने देश से प्यार करते हैं, प्रेम करते हैं, तो आपके हिसाब से क्या राजतंत्र अच्छा है या लोकतंत्र अच्छा है? आप किसी से भी पूछेंगे अधिकतर लोगों की यही राय होती है कि लोकतंत्र अच्छा है, क्योंकि लोकतंत्र में देश के लोग ही क्या करते हैं, देश का शासन करते हैं। यही बात राष्ट्रवाद के उदारवादी लोग कह रहे हैं। ये ये कह रहे हैं कि देश के अंदर देश को संविधान के हिसाब से चलाया जाए, देश का शासन संविधान के अनुरूप हो और जो लोग शासन चलाएं वो देश के लोगों के बीच से ही चुनकर आएं। देश की जनता ही क्या करे, अपने लोगों में से कुछ को चुने और वो देश के शासन को संविधान के अनुरूप चलाएं।
अब देखिए, यहाँ पर हम लोग ये देखेंगे कि जिनको चुनना है, यानी कि जो चुनेंगे, जो अपने ही देश के अंदर लोगों का चुनाव करेंगे, किन लोगों को चुनाव करने का अधिकार दिया जाए, किन लोगों को वोट देने का अधिकार दिया जाए, इस पर अब बात की जा रही है। फ्रांस की अगर बात की जाए, क्या है बच्चों, फ्रांस के लोगों को मताधिकार के लिए लंबा संघर्ष करना पड़ा था। आपने देखा था ना कि सत्रह सौ नवासी से पहले पहले तो भैया पूरा का पूरा राजतंत्र ही था, और उसके बाद क्या होता है बच्चों, उसके बाद फ्रांस के अंदर परिवर्तन की मांग उठती है और कुछ लोगों को वोट देने का अधिकार मिलता है कि हाँ आप वोट दे सकते हैं, चुने हुए लोगों को शासन पद्धति में भेज सकते हैं, ठीक है। अगर आप देखते हैं क्या है बच्चों, क्योंकि अभी हर नागरिक को वोट देने का अधिकार नहीं था। फ्रांस के अंदर जब सत्रह सौ नवासी की क्रांति हुई थी, उसके बाद जब राजा ने कहा था कि हाँ देश को संविधान के हिसाब से चलाइए, फिर क्या हुआ था बच्चों, उसने एक चलाकी चल दी थी और जो वोट देने का अधिकार दिया था वो सिर्फ पुरुषों को दिया था, और पुरुषों में भी उन पुरुषों को दिया जिनकी आयु 25 साल है और क्या है बच्चों, जिनके पास संपत्ति है। तो एक तरीके से बहुत कम लोगों को वोट देने का अधिकार मिला था। तो जो पूरे फ्रांस के लोग थे, फ्रांस के अंदर सिर्फ पुरुष थोड़ी रहते थे, 25 साल से छोटे लोग भी थे जो पुरुष थे, बहुत से ऐसे लोग थे जो पुरुष थे लेकिन उनके पास संपत्ति नहीं थी, बहुत से ऐसे लोग थे जो महिलाएँ थीं, बहुत से ऐसे लोग थे जो दास थे, जो किसान थे, जो छोटे क्या थे बच्चे, उद्योगपति थे, तो उनको पूर्णतः नागरिक नहीं माना गया था, उनको वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया था। तो जो वोट मिला, जो सत्रह सौ नवासी के बाद क्रांति के बाद वोट देने का अधिकार मिला फ्रांस के अंतर्गत, वो नाम मात्र का रहा, राजा ने चलाकी चल दी थी। फिर क्या होता है बच्चों, क्रांति के पिछले दौर में केवल उन्हीं पुरुषों को वोट देने का अधिकार मिला था जिनके पास संपत्ति थी, जैसा मैंने आपको बता दिया। जो संपत्ति वाले पुरुष थे उन्हीं के पास उनको वोट देने का अधिकार दिया, जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है, जो गरीब लोग हैं, चाहे वो फ्रांस के अंदर लाखों सालों से रहते आ रहे हों, बहुत लंबे समय से रहते आ रहे हों, सिर्फ संपत्ति ना होने की वजह से उनको वोट नहीं दिया गया। फिर क्या होता है बच्चों, जैकोबिन क्लबों का निर्माण होता है। आपको पता है ना जैकोबिन क्लब का मतलब क्या है कि ये लोगों के अंदर, ये गरीब लोगों के काम करने, गरीब लोगों के लिए काम करने वाला समूह था। इसने क्या करा, हर वयस्क को मताधिकार दे दिया। अब ये जो संविधान था, इस संविधान को बदल दिया जाता है, आपको पता है ना, संविधान ये बनता है सत्रह सौ बयानवे में, और इस संविधान को बदला जाता है, इस संविधान को अच्छा नहीं माना जाता। और फिर ये जो जैकोबिन क्लब के लोग थे ये सत्ता में आ जाते हैं फ्रांस के अंदर, और ये क्या करते हैं, ये परिवर्तन करते हैं। और ये क्या करते हैं, ये फ्रांस के अंदर हर पुरुष वयस्क को, जो भी पुरुष अट्ठारह साल से बड़ा हो, चाहे जिसके पास संपत्ति हो या नहीं हो, उसको फ्रांस के अंदर वोट देने का अधिकार देते हैं। आगे के घटनाक्रम को देखते हैं। फिर क्या होता है बच्चों, ये लोग ज्यादा समय तक नहीं रह पाते। 1804 में ये जो जैकोबिन क्लब और इनकी सरकार थी, इनको ए, इन, इनका समापन हो जाता है और एक तरीके से नेपोलियन राजा बनता है। और नेपोलियन अपने कोर्ट को 1804 में नेपोलियन अपने कानूनों को लागू करता है और वो पुरानी व्यवस्था को बहाल कर देता है। उसका नेपोलियन का मानना था कि ये जो संविधान के हिसाब से देश चलाया जा रहा है, ठीक है, ये बेकार संविधान है और क्या है बच्चों, बहुत सारे लोगों को शासन में शामिल करने से सत्ता सही तरीके से नहीं चलती, ठीक है। तो ये उसकी सोच थी नेपोलियन की, और उन्होंने उसी, उसी वजह से पुरानी व्यवस्था यानी, यानी कि राजतंत्र को बहाल करने की कोशिश की।
अब क्या हो जाता है बच्चों, फिर से मताधिकार केवल सीमित लोगों तक ही कर दिए गए। तो 1804 के बाद जो नेपोलियन ने बड़े-बड़े बदलाव किए थे उनमें से एक महत्वपूर्ण बदलाव ये भी रहा कि जो मताधिकार था वो दोबारा से सीमित लोगों तक ही कर दिया गया, समाज के हर व्यक्ति को वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया। नेपोलियन के शासन में क्या हुआ बच्चों, महिलाओं को नाबालिग जैसा दर्जा दिया जाता था। अब कोई महिला चाहे 35 साल की हो जाए, 50 साल की हो जाए, या फिर 55 या फिर 60 साल की हो जाए, उनको नाबालिग यानी कि कम दिमाग का या फिर कमजोर माना जाता था, उनको कोई ज्यादा सम्मान नहीं दिया जाता था उस समय विशेष के अंतर्गत। ठीक है, और फिर क्या रहा बच्चों, इसीलिए जब महिलाओं के साथ इस प्रकार की परेशानी थी कि उनको ज़्यादा समझदार नहीं माना जाता था, शासन में शामिल नहीं किया जाता था, तो वो क्या था, वो अपने पिता या पति के नियंत्रण में हुआ करती थी। लेकिन क्या हुआ, ऐसा नहीं किया जा सकता लंबे समय तक। परिवर्तन की मांग उठती है, परिवर्तन की मांग बढ़ती है, महिलाएँ अपने लिए भी वोट की मांग करती हैं कि हमें भी क्या दिया जाए बच्चों, वोट करने का अधिकार दिया जाए फ्रांस के अंदर। और 20वीं सदी के आते आते क्या हो जाता है बच्चे, जो महिलाएँ थी फ्रांस की वो वोट करने का मांग करती हैं कि हमें भी मताधिकार करने का मौका दिया जाए, हम भी फ्रांस के नागरिक हैं। महिलाएँ क्या करती हैं बच्चों, पूरे पूरे तौर पर प्रदर्शन करती हैं और अपना क्या करती हैं, विरोध दिखाती हैं। और आखिरकार फिर क्या होता है बच्चों, सत्रह सौ नवासी की क्रांति जो होती है उसके अंदर तो पुरुषों को वोट देने का अधिकार मिल जाता है। क्या आपको पता है फ्रांस के अंदर महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब मिला? क्या साल 1800 में मिला? जी नहीं, बिल्कुल। क्या 1850 में मिला? जी नहीं, बिल्कुल। क्या 1900 में मिला? जी नहीं। क्या 1925 में मिला? नहीं। फ्रांस के अंदर महिलाओं को वोट देने का अधिकार 1946 में मिला। तो बहुत लंबा कालखंड रहा, पुरुषों को सत्रह सौ नवासी के बाद से ही मिल गया, लेकिन महिलाओं को मिलने में लगभग क्या रहा बच्चों, डेढ़ सौ से दो सौ साल की अवधि रही। 1946 के बाद से फ्रांस के अंदर महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला और वर्तमान समय में महिलाएँ या फिर पुरुष फ्रांस के अंदर वोट दे रहे हैं। तो देखिए, एक वर्ग विशेष जो आपके ही देश के लोग हैं उनको वोट देने के लिए इतनी जद्दोजहद करनी पड़ी, इतनी कोशिश करनी पड़ी। तो एक बहुत बड़ा आपने क्या देखा बच्चों, सामाजिक प्रदर्शन देखा, सामाजिक परिरूप देखा फ्रांस के अंतर्गत। अब कुछ और महत्वपूर्ण बातें हैं जो इसी पॉइंट से संबंधित हैं, वो ये हैं कि हम ये देखेंगे कि आर्थिक क्षेत्र में उदारीकरण, उदारीकरण का मतलब क्या है, छूट या फिर बदलाव। क्या है बच्चों, आर्थिक क्षेत्र के अंदर क्या बड़े बदलाव आए नेपोलियन के आने के बाद, या फिर क्या है बच्चों, राजतंत्र की समाप्ति के बाद, या फिर राष्ट्रवाद की सोच के बाद यूरोप के अंदर, फ्रांस के अंदर किस प्रकार के आर्थिक तौर पर बदलाव आए, उनको हम लोग अभी अभी देखेंगे। तो जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है वो ये है कि नेपोलियन कोड यानी कि जो 1804 में लागू हुआ था, इसमें एक खास बात थी कि इसने आर्थिक उदारीकरण की बात की थी। फ्रांस को एक मजबूत राष्ट्र बनाने की कोशिश करी थी, फ्रांस को एक, एक मजबूत देश बनाने की कोशिश करी थी, और इसके लिए फ्रांस जिस तरीके से काम किया करता था, आर्थिक तौर पर व्यापार किया करता था, उसमें परिवर्तन की कोशिश की गई। हुआ क्या, क्या था बच्चों, एक मध्यम वर्ग यानी कि आपको पता है एक मिडिल क्लास वर्ग आता है जिसका उदय अभी अभी हुआ था, और ये कैसे थे, ये आर्थिक उदारीकरण के पक्ष में थे, क्योंकि भाई इन्होंने ही ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस लगाए थे और जब ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस लगे, उद्योग लगे, कारखाने लगे, तो एक नया वर्ग आया और ये नया वर्ग यही चाहता था कि ज़्यादा से ज़्यादा और बिजनेस लगे ताकि क्या हो, इनका लाभ हो। तो फ्रांस के अंदर आर्थिक उदारीकरण यानी कि देश के अंदर आर्थिक तौर पर बदलाव देखे जाने लगे और इसका सबसे मुख्य समर्थक नेपोलियन भी था और नेपोलियन के साथ साथ देश के मध्यम वर्ग के लोग जो गरीब से अमीर हुए थे उद्योगों के कारण, वो भी पूरे पूरे समर्थक थे। आर्थिक उदारीकरण की जो जरूरत थी इसको समझने के लिए क्या किया गया, ऐसे क्षेत्र के उदाहरण लेते हैं जहां पर जर्मन भाषा बोलने वाले लोग रहते थे। इसको इस तरीके से देख सकते हैं कि जहां पर जर्मन भाषी लोग रहा करते थे उन पर बहुत ज्यादा क्या हुआ बच्चों, आर्थिक उदारीकरण यानी कि बदलाव की कोशिश की गई। आर्थिक उदारीकरण का मतलब क्या है कि देश के अंदर नए कारखाने लगाए जाएं, नए नई चीजों को बनाया जाए। होता क्या है देखिए, 19वीं सदी के पूर्वार्ध में इस क्षेत्र में उनतालीस प्रांत थे। देखिए जर्मनी का हम एग्जाम्पल देख रहे हैं कि जर्मनी की क्या कहानी थी। जर्मनी जो था, जैसा वर्तमान समय में एक देश है ऐसा नहीं था भाई। जो जर्मनी था वो उनतालीस अलग अलग भागों में बटा हुआ था। ये जर्मनी रहा, ठीक है, ये जर्मनी उनतालीस बड़े बड़े भागों में बटा हुआ था, ठीक है। आप बड़े भाग कह लीजिए, छोटे भाग कह लीजिए। एक भाग से अगर दूसरे भाग में जाना है, दूसरे भाग से तीसरे भाग में जाना है, तीसरे भाग से चौथे भाग, चौथे से पांचवें में जाना है, तो आपको क्या करना होता था बच्चों, इन छोटे छोटे भागों में, इन छोटी छोटी इकाइयों में जब आपको जाना होता था, इन सभी क्या है बच्चों, इन सभी क्षेत्रों की, इन सभी क्षेत्रों की क्या है, हर क्षेत्र की एक अपनी अलग मुद्रा होती थी भाई। उनतालीस अलग अलग मुद्राएं, तो किसी को अगर इस क्षेत्र से इस क्षेत्र में जाके व्यापार करना है, इस क्षेत्र से इस क्षेत्र में जाके व्यापार करना है, तो उससे बहुत ज्यादा क्या होता था, नुकसान होता था। और सभी क्षेत्रों के अंदर नाप तोल की अपनी अलग प्रणाली थी। एक क्षेत्र एक अलग तरीके से नापता था और एक अलग क्षेत्र अलग तरीके से नापता था। तो बहुत ही असमंजस की स्थिति थी। क्या थी बच्चों, जो हमारे व्यापारी होते थे उनको बहुत ज्यादा नुकसान होता था। तो जर्मनी उनतालीस बड़े बड़े भागों में बटा हुआ था और इन भागों के अंतर्गत मापन की अलग पद्धतियां हुआ करती थी, ठीक है, नापने की अलग पद्धति होती थी, कोई अलग तरीके से नाप रहा है, कोई अलग तरीके से नाप रहा है, और हर क्षेत्र की अपनी अलग अलग मुद्रा होती थी। इससे क्या होता था, इससे क्या है, हर क्षेत्र की अपनी अलग अलग मुद्रा है इन उनतालीस क्षेत्रों में। जो व्यापारी लोग थे उनको ज्यादा लाभ नहीं होता था, जनता के लिए जीवन जीना बहुत ज्यादा परेशान हो जाता था। आप इस तरीके से सोचिए कि आप एक क्या रहते हैं, आप एक एरिया में रहते हैं, आप एक मोहल्ले में रहते हैं और उस मोहल्ले में क्या है, हर गली की एक अपनी अलग मुद्रा है। मान लीजिए आपके आपके आसपास गलियां होती हैं, हर गली की अपनी एक मुद्रा है। अगर आपको दूसरी गली में जाना है तो आपको उस मुद्रा के हिसाब से खरीदारी करनी पड़ेगी और उस मुद्रा के अंदर आपको कम सामान मिलेगा, ऐसा हो सकता है। तो कितना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू आप ये समझ सकते हैं कि जब देश एक ही था लेकिन अलग-अलग भागों में बटा हुआ था, सबकी अपनी अलग-अलग मुद्राएं थी, तो व्यापार करना बहुत जटिल था, व्यापार करना बहुत ज्यादा मुश्किल था। और उसी के साथ-साथ क्या था, मापन की भी अलग-अलग व्यवस्था थी। कोई किसी चीज को ज्यादा एक चीज एक, एक सस्ते रुपए में बहुत ज्यादा दे देता था और क्या है बच्चों, किसी को वही चीज प्राप्त करने में किसी दूसरे क्षेत्र में बहुत ज्यादा पैसा देना पड़ जाता था। इसलिए जो व्यापारी लोग थे, जो व्यापार किया करते थे मुख्य तौर पर जर्मनी के अंदर, जो जर्मनी के दो बड़े शहर हैं हैमबर्ग और न्यूज़बर्ग में कहा जाता था कि वहां पर ग्यारह चुंगी नाकों से गुजरना पड़ता था।
इसका मतलब क्या है कि उनको जब इन शहरों में जाना होता था तो ज़्यादा पैसे देने पड़ते थे, अपितु दूसरे शहरों के जो जर्मनी के दूसरे शहर थे वहाँ उनको कम पैसा देना पड़ता था। अब ये हर नाके पर चुंगी का मतलब क्या है? चुंगी का मतलब होता है टोल टैक्स। जैसे आपने देखा होगा कि आप भारत के अंदर एक राज्य से दूसरे राज्य में जाते हैं, अगर आप दिल्ली से यूपी के अंदर जाएँगे तो यूपी के अंदर एंट्री करने से पहले आपको टैक्स देना होता है, है ना। ऐसे ही क्या हुआ करता था उस समय भी हुआ करता था कि अगर आप एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जा रहे हैं जर्मनी के अंदर, तो आप क्या करेंगे, आप टैक्स देंगे, इसी को चुंगी कहा जा रहा है। तो कुछ तो पाँच प्रतिशत ही पैसा लेते थे और कुछ जो क्षेत्र थे वो ग्यारह प्रतिशत पैसा ले रहे थे, तो व्यापारियों को नुकसान हो जाता था। किसी क्षेत्र एक, क्योंकि एक मानक, एक सेम टैक्स नहीं था। जब सेम टैक्स होता है तो क्या होता है बच्चों, व्यापारियों पे ज्यादा भार नहीं पड़ता है, वो लाभ कमाते हैं। ठीक है, हर व्यक्ति लाभ कमाना चाहता है। अब जब वो ज्यादा पैसा राष्ट्र को दे देगा, एंट्री करने में दे देगा, तो उससे नुकसान होता है। तो आपने इस तरीके से देखा कि ये जो टैक्स हुआ करता था इससे बहुत ज्यादा परेशान थे व्यापारी लोग। किसी क्षेत्र में पांच प्रतिशत टैक्स दिया जा रहा है, किसी क्षेत्र में ग्यारह प्रतिशत टैक्स लिया जा रहा है सिर्फ एंट्री करने में। और क्या है बच्चों, जो माप की पद्धति थी वो भी अलग अलग थी, इन क्षेत्रों के अंदर अलग अलग पद्धति थी मापन करने की। और इन अलग अलग क्षेत्रों में ये जो मापन की पद्धति थी इससे भी क्या होता था, व्यापारियों को बहुत तेजी के साथ उलझन होती थी। कहीं पर एक किलो में उनको क्या मिल जाता था बच्चों, एक रुपए में, मान लीजिए ये मुद्रा है, ठीक है, एक मुद्रा में उनको बहुत सारा सामान मिल जाता था। वहीं दूसरे क्षेत्र के अंदर उसी ही समान मुद्रा में क्या है बच्चों, उनको बहुत कम सामान मिलता था। तो अंतर था, व्यापारी कंफ्यूज रहते थे कि कैसे व्यापार करें, कैसे चीजों को चलाएँ, और इसी वजह से क्या था बच्चों, उदारीकरण की आवश्यकता हुई। उदारीकरण का मतलब क्या है, बदलाव की आवश्यकता हो कि कोई ऐसा परिवर्तन लाया जाए, कोई एक ऐसा तरीका हो जिससे क्या हो सके, जिससे बिना किसी रुकावट के, बिना किसी कंफ्यूजन के क्या हो सके, आर्थिक गतिविधियाँ की जा सकें। एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाना, एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में व्यापार करना सबके लिए आसान हो सके, इस बात की कोशिश की गई। ठीक है, क्या किया गया, अठारह में क्या होता है बच्चों, पर्सिया एक क्षेत्र है यूरोप का, यहां पर सबसे पहले क्या किया जाता है, जोवरनिल के कस्टम यूनियन का गठन किया जाता है। अब ये जोवरनिल कस्टम यूनियन क्या है, इसको हम ध्यान से देखते हैं। इसका मतलब यह है कि आप अगर पर्शिया के किसी भी क्षेत्र में हैं और अगर एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, एक समान टैक्स ही देना होगा, एक रूप का ही टैक्स देना होगा। आपको अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। तो 1834 के बाद से ही क्या होने लगा, यूरोप के अंदर जो टैक्स संबंधी समस्या थी, आर्थिक उदारीकरण यानी कि आर्थिक स्तर पर बदलाव देखे जाने लगे। फिर बाद में जो जर्मन के बड़े-बड़े क्षेत्र थे, आपने देखा ना, जब जर्मन एक इकट्ठा देश हुआ, ये जो उनतालीस बड़े-बड़े भाग थे, जब ये इकट्ठे हुए तो क्या हुआ, यहाँ पर भी क्या किया गया, इसी पद्धति को लागू करने की शुरुआत की गई। चुंगी का मतलब क्या है, जो टैक्स लिया जाता है किसी क्षेत्र के अंदर, जो टैक्स लिया जाता है उसको समाप्त करने की कोशिश की गई कि हम टैक्स नहीं लेंगे, क्योंकि भाई सारा का सारा क्षेत्र एक ही है, और अगर टैक्स लेंगे भी तो समान रूप से ही लेंगे। कैसे लेंगे, एक समान रूप से, कोई पांच प्रतिशत, कोई दस प्रतिशत, कोई ग्यारह प्रतिशत ऐसा नहीं लेगा, सब समान रूप से टैक्स लेंगे। मुद्राएँ एक प्रकार होंगी, सबके एक प्रकार की मुद्रा चलाई जाएगी, जिससे व्यापार करना क्या हो सके, सरल हो सके।
इसी के साथ साथ रेल नेटवर्क को भी स्थापित किया जाएगा ताकि एक स्थान से दूसरे स्थान तक, दूसरे स्थान से तीसरे स्थान तक जो वस्तुओं का आदान प्रदान हो वो सुगम तरीके से हो सके। और इसी के लिए क्या करा गया, देश के अंदर लोगों को राष्ट्रवाद की ओर ले जाया गया। क्या आप अपने देश से प्रेम करेंगे, अपने क्षेत्र से प्रेम करेंगे तो आप अपने क्षेत्र को ज़्यादा मजबूत करने में बहुत बड़ा योगदान देंगे। ठीक है जी, जी हाँ। तो ये तो आज की क्लास के हमारे मुख्य बिंदु रहे जो हमने आप सभी के सामने रखे। अब ये करते हैं हम लोग वन मिनट रिवीजन। यहाँ पर वन मिनट रिवीजन के लिए तैयार हुई है। सबसे पहले हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि हमने क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले अभिजात वर्ग के बारे में पढ़ा। अभिजात वर्ग ये वो लोग थे जो अमीर लोग थे, जिनको हम लोग कुलीन वर्ग के लोग भी कहते हैं। ये सुखमय जीवन व्यतीत करते थे, समाज से इनका कोई लेना देना नहीं था, अच्छे कपड़े पहनते थे, अच्छे घरों में रहते थे, इनकी ज़मीनें गाँवों में हुआ करती थी, किसान इनकी ज़मीनों पर काम किया करते थे, ये शहरों के अंदर बड़े आलीशान बंगलों में रहते थे, अपने ही परिवारों के अंदर शादी करा करते थे, बहुत ही कम संख्या में ये थे। और पूरे फ्रांस के अंदर अगर बात की जाए तो ये मुख्य तौर पर फ्रेंच भाषा बोला करते थे। दूसरे तौर पर क्या होता है, फिर एक नए मध्यम वर्ग का उदय होता है। ये मध्यम वर्ग कौन था? ये मध्यम वर्ग मुख्य तौर पर जो उद्योगीकरण हुआ था उसके बाद उत्पत्ति हुई थी। इन्होंने व्यापार करना शुरू किया, व्यापार करने के बाद इनके पास पैसा आया, पैसा आने के साथ ही इनका जो जीवन का स्तर था वो अच्छा हुआ। और इन्हीं लोगों ने क्या करा था, देशों के अंदर मुख्य तौर पर फ्रांस के अंदर अगर बात की जाए, लोगों को जागृत किया कि हमें देश के प्रति सम्मानपूर्वक होना है, देश के प्रति क्या करना है बच्चों, वफादार रहना है। और इसी के द्वारा इन लोगों ने ही क्या किया था, मध्यम वर्ग के लोगों ने ही राष्ट्रवाद की उत्पत्ति समस्त यूरोप के अंतर्गत की थी। और यही राष्ट्रवाद की उत्पत्ति फिर हर अमीर, फिर फिर क्या है बच्चों, हर गरीब में, हर किसान के अंदर फैली और इसमें बहुत बड़ा योगदान मध्यम वर्ग के लोगों का रहा। उदार राष्ट्रवाद की भावना से तात्पर्य है कि आप अपने देश का भी सम्मान करें, दूसरे देश का भी सम्मान करें और इसके साथ क्या करें बच्चों, चीज़ों को समान माने, यानी कि अपने देश के अंदर रहने वाले जो लोग हैं, ऐसा नहीं हो कि सिर्फ जो नागरिक माना जाए सिर्फ कुछ लोगों को माना जाए, देश के अंदर रहने वाला जो हर व्यक्ति है उसको देश का नागरिक माना जाए और उनको समानता दी जाए। ये उदार नागरिकता, उदार राष्ट्रवाद की परिभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया। फिर हमने मताधिकार को देखा कि देश के अंदर मताधिकार जो दिया गया था, फ्रांस के अंदर अगर बात की जाए तो मात्र उन पुरुषों को दिया गया था जिनकी आयु लगभग 25 साल से ऊपर थी और जिनके पास संपत्ति थी। बाद में इस बात को जैकोबिन क्लब ने समाप्त कर दिया और सभी पुरुषों को जो बड़े थे, 18 साल से बड़े थे, उनको क्या किया गया, वोट देने का अधिकार दिया गया। लेकिन महिलाओं को फिर भी वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया और महिलाओं को आखिर में वोट देने का अधिकार 1946 में मिला। ठीक है, तो बहुत लंबी काल अवधि लगी, महिलाएं अपने वोट का अपनी वोट की मांग करती रहीं और आखिर में आकर लगभग 150 सालों के बाद आप क्या देखते हैं, महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिल पाता है। और जब उनको महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिल पाता है तो वो शासन में शामिल होती हैं और देश के योगदान में, विकास में एक बहुत बड़ी भूमिका देती हैं। और आर्थिक क्षेत्र में क्या उदारीकरण किए गए आपने देखा। आर्थिक क्षेत्र में उदारीकरण से तात्पर्य है कि एक क्षेत्र से अगर दूसरे क्षेत्र में आपको जाना है, जो अलग अलग मुद्राएं यूरोप के अंदर विद्यमान थी, जर्मनी का हमने एग्जाम्पल दिया था, जर्मनी उनतालीस अलग अलग क्षेत्रों में बड़ा बटा हुआ था।
एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाने के लिए आपको पैसा देना होता था। अपितु क्या किया गया, एक समान मुद्रा लाई गई, एक समान तरीके से मापन पद्धति को लाया गया और इसके द्वारा जर्मनी और यूरोप के अंतर्गत मुख्य तौर पर चीज़ों को परिवर्तित किया गया और लोगों को विकास करने का, व्यापार करने का एक ऐसा अवसर दिया गया जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ग्राहकों का हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ व्यापारियों का हो सके। तो ये तो हमारी आज की क्लास के मुख्य बिंदु रहे। अब आप और हम आगे बढ़ेंगे और आप सभी को लेके जाएँगे क्विज की तरफ। हो जाइए तैयार, आपकी स्क्रीन पर आज की क्लास के क्विज आएँगे। आपके सामने आज की क्लास का पहला सवाल है ये, कुलीन वर्ग के लोग कौन सी भाषा बोलते थे? आगे बढ़ेंगे। अभिजात वर्ग की जनसंख्या में अधिकांश लोग कौन थे? जो अमीर लोग थे उनमें कौन ज्यादा हुआ करते थे? किसान, व्यवसायिक वर्ग, उद्योगपति या फिर व्यापारी? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, कुलीन वर्ग से संबंधित इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, सही ऑप्शन को चूज कीजिए कि कौन सा कथन सही नहीं है कुलीन वर्ग के बारे में। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, मध्यम वर्ग में मुख्य रूप से कौन लोग आते थे? उद्योगपति, व्यापारी, व्यवसायी या फिर सभी? और समय होता है समाप्त। अब हम क्या करते हैं बच्चों, एक एक कर कर आप सभी के साथ क्विज के आंसर्स को डिस्कस कर लेते हैं। जो कुलीन वर्ग के लोग थे भाई, ये किस भाषा पर क्या करते थे बच्चों, बोला करते थे? आप सभी को पता है कि ये लोग फ्रेंच भाषा बोला करते थे, तो इनकी भाषा फ्रेंच भाषा थी।
दूसरा सवाल रहा कि अभिजात वर्ग की संख्या में अधिकांश लोग थे। ठीक है बच्चों, जो अभिजात वर्ग है उसके अंदर किस प्रकार के लोग मुख्य तौर पर हुआ करते थे? तो इनके अंदर अगर हम लोग देखना चाहें कि अभिजात वर्ग की जो जनसंख्या थी उनमें अधिकांश किस प्रकार के लोग थे, बहुत ही सिंपल सरल सवाल रहा। इसका आंसर ये रहा कि इसके अंदर ज्यादातर वो लोग थे जो कैसे थे बच्चों, उद्योगपति थे। ठीक है, मुख्य तौर पर इन लोगों का क्या था बच्चों, योगदान रहा। तीसरा सवाल पूछा गया कि कुलीन वर्ग से संबंधित इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। इसमें क्या है कि कुलीन वर्ग के लोग जर्मन भाषा बोलते थे, ये गलत कथन है भाई, वो फ्रेंच भाषा बोलते थे, आपको पता है ना, जी हाँ, फ्रेंच भाषा बोला करते थे। अगला सवाल, मध्यम वर्ग में यानी कि मिडिल क्लास में मुख्य रूप से कौन से लोग आते थे? तो मुख्य रूप से उद्योगपति, व्यापारी और व्यवसायी, ये तीन ही लोग थे जिन्होंने अपने आप को, गरीब थे ये, इन्होंने बिजनेस करे, इन्होंने व्यापार, इन्होंने फैक्ट्रियाँ लगाई, इन्होंने बिजनेस करना शुरू किया, व्यापार करा, दुकानें लगाई और उसके बाद पैसा प्राप्त किया। अपितु ये तीनों के तीनों लोग क्या है बच्चों, ऑप्शन डी आपका सही, उपरोक्त सभी लोग मध्यम वर्ग के अंतर्गत आते थे। तो ये तो हमारी आज की क्लास के क्विज रहे। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और आप सभी को आज की क्लास के होमवर्क से रूबरू कराएँगे। पहला सवाल, कुलीन वर्ग के लोगों की जीवन शैली पर टिप्पणी कीजिए। पश्चिमी और केंद्रीय यूरोप में क्या बदलाव आए ये बताइए। कुलीन वर्ग के लोग कौन सी भाषा बोलते थे ये बताइए। मध्यम वर्ग का उदय किन परिस्थितियों में हुआ इस पर टिप्पणी कीजिए। मध्यम वर्ग में कौन लोग शामिल थे ये बताइए। उदारवाद के कारण समाज में आए बदलाव कौन कौन से थे इन पर टिप्पणी करें। फ्रांस के लोग मताधिकार पर आ, कैसे रुचि रखते थे उस पर आपको बात करनी है। नेपोलियन का जो शासन था उसमें महिलाओं की स्थिति कैसी थी और उनको वोट देने का अधिकार कब प्राप्त हुआ ये आपको बताना होगा फ्रांस के अंतर्गत, इस पर आपको जवाब देना है। इसी के साथ आर्थिक उदारीकरण के लिए व्यापारियों को किन किन प्रकार की समस्याएँ देखनी पड़ती थी, यानी कि बिजनेस करते हुए जो हमारे व्यापारी थे वो किन समस्याओं को देखते थे यूरोप में, जर्मनी में, ये आपको बताना होगा। इसी के साथ क्या है बच्चों, हैम्सबर्ग और न्यूज़बर्ग के बीच जो चुंगी थी यानी कि जो टैक्स लिया जाता था वो कितना था ये बताना होगा। और जेवोर्लिन, इससे आप लोग क्या समझते हैं, ये जो एक यूनियन बनाई गई थी ये किन के द्वारा बनाई गई थी, है ना, आपने देखा था ऑस्ट्रिया के द्वारा बनाई गई थी, है ना, तो इस पर आपको टिप्पणी करनी, माफ कीजिएगा पर्शिया के द्वारा बनाई गई थी, इस पर आपको टिप्पणी करनी है, 1834 में बनाई गई थी। तो ये तो आपको आज की क्लास के होमवर्क प्रस्तुत किया गया। अब हम लोग क्या करते हैं, ये डिस्कस करेंगे कि अगली क्लास में आप और मैं क्या पढ़ने वाले हैं। अगली क्लास के अंतर्गत हम इसी चैप्टर को, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे और इस चैप्टर का लेक्चर नंबर फोर करेंगे। उसके अंदर हम लोग रूढ़िवाद का जन्म, एक प्रकार की ये सोच है, रूढ़िवाद क्या है इसको हम लोग जानेंगे। वियना संधि 1815 में हुई थी जब नेपोलियन हार गए थे, उसके बाद की कहानी को देखेंगे। कौन कौन क्रांतिकारी रहे जिन्होंने यूरोप के अंदर लोगों के मस्तिष्क में, दिमाग में यूरोप को आगे बढ़ाने की कोशिश करी, उसको जानेंगे। और ग्रीस एक देश है, ये कैसे आज़ाद होता है, इसके अंदर किस प्रकार की आज़ादी की मांग उठती है, ग्रीस के लोग देश के प्रति कैसे समर्पित होते हैं, ये अध्ययन करेंगे।
तो ये तो हमारी आज की क्लास रही जिसके अंदर आप लोगों ने अभिजात वर्ग, मध्यम वर्ग, उसी के साथ आर्थिक उदारीकरण, मताधिकार, इन सभी बिंदुओं को जाना, समझा, पहचाना। मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि हमारी आज की क्लास आप सभी के लिए बहुत ही लाभदायक रही होगी। अब इसी आशा और उम्मीद के साथ कि आप लोगों से मुलाकात होगी अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी बच्चे अपना ध्यान रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।